फाइनली दोस्तों ऑन डिमांड बच्चे कमेंट कर रहे थे मोस्ट टॉपिक्स ले आओ हॉट क्वेश्चंस या हॉट टॉपिक्स टीएस ग्रेवाल के कि भाई पार्टनरशिप के अंदर कौन कौन से कंपनी के अंदर कौन कौन से हाफ ईयरली यानी जो जो क्वेश्चन कौन से कर लें जिससे हम क्या हो जाए पास हो सके। प्लस में अगर पढ़ाई बिल्कुल नहीं करी है कोई दिक्कत नहीं है उन बच्चों के लिए वीडियो जो कि भाई आप चाहते हो कि आपकी जो गलती हुई उसको सुधार करके फाइनल में पढ़ लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अभी टर्म वन में जैसे तैसे पास होना, उसके लिए कौन कौन से क्वेश्चन है जो कि आप मस्ट ट्राई कर सकते हैं, चैप्टर वाइज एक एक करके डिस्कस करते हैं, बने रहें वीडियो। सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो बुक वन, बुक वन आपको पता होना चाहिए पार्टनरशिप है। बुक वन के अंदर बात करते हैं तो टोटल अगर बुक बात करें फाइनल पेपर के हिसाब से थर्टी सिक्स मार्क्स के। टर्म वन में इसका कोई वैसा वेटेज फिक्स नहीं होता, ना तो सीबीएसई प्रोवाइड करता ना तो आपको दिया जाता है। इसके अंदर अगर मैं बात करूँ चैप्टर वन जो आप पढ़ सकते हो, चैप्टर वन के अंदर जो आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। पहला टॉपिक है बेटा आईओडी, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग से आपको एमसीक्यू क्वेश्चंस आईओडी निकालने वाला दे सकता है। मान लो आपको आईओडी गिवन है, इंटरेस्ट रेट पूछ ले, परसेंटेज पूछ ले, इस टाइप का क्वेश्चन देगा। दूसरा इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि कंफर्म आपको मिलेगा बेटा, पास्ट एडजस्टमेंट, मस्ट है पास्ट एडजस्टमेंट, इसको करके जाना है। तीसरा और लास्ट टॉपिक आप जो कर सकते हो गारंटी ऑफ प्रॉफिट। अब अगर आप एक चीज नोटिस करेंगे, पास्ट एडजस्टमेंट के लिए आपको पीएनएल अप्रोप्रिएशन आना चाहिए और जो छोटी छोटी चीजें वो बेसिक्स आना चाहिए। इन दो टॉपिक्स को, इन तीन टॉपिक्स को आप अच्छे से करके जाएंगे तो चैप्टर वन का कोई सा भी क्वेश्चन आए आप हंड्रेड एंड वन परसेंट करके आएंगे। आ गई बात समझ? इनकी प्रॉपर आप बैठ के लग जाओ। बाकी अब भी ज़्यादा डिमांड करते हैं तो आपके लिए टीएस ग्रेवाल के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी मैं मार्क करवा दूंगा। करना क्या है, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि ऐसी वीडियोस बनाने के लिए हमें मोटिवेशन मिलता है। चैप्टर टू की बात करूँ Goodwill. Goodwill में आपको दो ही मेथड्स देखने हैं, दो ही चीज़ देखनी है। सुपर प्रॉफिट मेथड देख लो, सुपर प्रॉफिट मेथड और एवरेज प्रॉफिट मेथड, बस। अगर क्वेश्चन आया तो यहाँ से मिल जाएगा, समझ, बस इतना ही देखना, ज़्यादा नहीं। चैप्टर थ्री से जो आप देख सकते हो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। पहला that is accumulated profit and loss, यानी जितने भी आपके रिजल्ट्स होते हैं W C R, I F R, general reserve, इनकी पी एन एल का डेबिट बैलेंस, पी एन एल का क्रेडिट बैलेंस, इनकी अच्छे से एडजस्टमेंट आनी चाहिए आपको, सबकी क्या अच्छे से एंट्री पोस्टिंग सब पता होनी चाहिए। प्लस जो नेक्स्ट टॉपिक यहाँ पर आप कर सकते हो that is Single entry system, single entry, single entry कह लो या इसी चीज़ को आप एडजस्टमेंट एंट्री कहते हो। अगर नहीं पता चल रहा किस टॉपिक की बात कर रहा हूँ तो हिंट में दे देता हूँ, जहाँ पर आप प्रॉफिट्स को बांटते नहीं हो, बैलेंस शीट में क्या करते हो, मेंटेन रखते हो, आपकी बुक में एक ही आध क्वेश्चन दे रखा है। इस टॉपिक से भी क्वेश्चन आया है इस साल के लेटेस्ट, इस साल के, जी हाँ, इस साल के लेटेस्ट cbse sample paper अगर आपने देखा है तो उसमें दे रखा है, बहुत प्यारा क्वेश्चन आया सिंगल एंट्री एडजस्टमेंट एंट्री से। बट मतलब यहाँ पर बच्चे का कंसेप्ट चेक हो रहा है प्रॉपर कि आपको कितना आता है अच्छे से। ये टॉपिक्स आप कर सकते हो। चैप्टर फोर की अगर मैं बात करूँ, चैप्टर फोर बेटा आपको अच्छे से पता है, चैप्टर फोर का नाम है एडमिशन। एडमिशन की जब मैं बात कर रहा हूँ तो एडमिशन के अंदर सबसे पहला, सबसे पहला टॉपिक है ट्रीटमेंट ऑफ Goodwill, आप पढ़ सकते हो, ठीक। ट्रीटमेंट ऑफ Goodwill में सारे केसेस आपको करने हैं कि भाई प्रीमियम लेके आ रहा है, नहीं ला रहा, ये दो केसेस तो ज़रूर। प्लस में इसमें चांसेस है आपको एमसीक्यू क्वेश्चन में रेशियो का एक क्वेश्चन दे दिया जाए, और ऐसा भी हो सकता है पहला क्वेश्चन यही रेशियो का है, चेक कर लेना ज़रूर। अगला और लास्ट टॉपिक आप इसके साथ दे के जाओगे, हंड्रेड परसेंट आपको मिलने वाला है adjustment of capital. Adjustment of capital, जब मैं एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल की बात कर रहा हूँ तो बैलेंस शीट नहीं आ रही इस साल, आपको दो ही चीज़ पढ़ के जानी है, रिवैल्यूएशन बेटा प्लस में पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, जिसको आप अच्छे से प्रिपेयर कर लेना। अगेन आपको अगर क्वेश्चंस चाहिए टी एस ग्रेवाल के, मैं मार्क करवा दूंगा। कुछ चैप्टर्स के अपलोडेड हैं, कुछ चैप्टर्स के पेंडिंग है, वो तभी अपलोड होंगे जब आप लोग कमेंट्स करेंगे। अगर आपको ज़रूरत होगी तो ज़रूर हम आपके लिए कमेंट मतलब आपके लिए अपलोड कर देंगे वीडियो, ठीक है, वो भी लेटेस्ट जो भी 2024-25 की बात हो। आगे अगर मैं बात करूँ चैप्टर फाइव, चैप्टर फाइव आता है रिटायरमेंट। हालांकि अभी तक जो पेपर का पैटर्न था बच्चों क्या था कि आपको रिटायरमेंट और एडमिशन में चॉइस आती, बट इस साल के पेपर को देख करके ऐसा नहीं लग रहा है। इस साल चॉइस क्या दी इन्होंने, रिटायरमेंट वर्सेस रिटायरमेंट क्वेश्चन दे दिया और एडमिशन प्लस में चैप्टर वन से इन्होंने चॉइस दे दी। तो आप क्या करना है, आपको रिटायरमेंट का एक क्वेश्चन प्रिपेयर करके जाएंगे आप जर्नल एंट्री का। अब कौन सा जर्नल एंट्री का कह रहा हूँ, ये क्वेश्चन आपका जो रिवैल्यूएशन प्लस में पार्टनर्स कैपिटल यानी फुल फ्लैश जो क्वेश्चंस होते हैं, जिस टॉपिक का नाम है एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल, इसका आप जर्नल एंट्री के अंदर कैसे किया जाता है ये क्वेश्चन जरूर। दूसरा यहाँ से इंपॉर्टेंट टॉपिक आप पढ़ के जा सकते हो बेटा, लोन अकाउंट। लोन अकाउंट ये देखने को मिल सकता है। आई बात समझ। चैप्टर फाइव की सिक्स की मैं बात करूं, डेथ ऑफ पार्टनर। और आप अगर एक चीज नोटिस करें, अगर आपने रिटायरमेंट पढ़ रखा है तो डेथ ओवरऑल आपको आता हो। डेथ में एक ही चीज पढ़ के जानी है मात्र, डिजीज, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। आई बात समझ।
ये ज़रूर आपको hundred percent, hundred percent five marks का क्वेश्चन आना है, आप चेक कर लेना एग्जाम में, हंड्रेड परसेंट आना, ये आपको पास कराने के लिए ये वाले क्वेश्चन है। अगला चैप्टर भी आपको पास कराने के लिए that is realisation, realisation account. Realisation यानी डिसोल्यूशन। यहाँ पर आपको कंफर्म बेटा जर्नल एंट्री मिलेंगी, जर्नल एंट्री मिलेगी फोर टू फाइव मार्क्स में, लिख के ले लो मेरे से, फोर टू फाइव मार्क्स में मिलेगी। प्लस में इसमें एक टॉपिक कर सकते हो dissolution of firm versus dissolution of partnership firm, ये ज़रूर इसका एक डिफरेंस ले करके जा सकते हो। बाकी फर्रा ले जाना है तो आप देख लो, कॉमर्स स्टूडेंट्स हो, आपको ज़रूरत नहीं होनी चाहिए, बट कुछ बच्चे को लग रहा है कि हाँ तो भाई देख लो, डन। अब मैं बात करता हूँ नेक्स्ट बुक की। नेक्स्ट बुक की जब मैं बात करते हैं तो ये एक बार प्रॉपर आराम से इसका एक स्क्रीनशॉट ले लेना या लिख लेना तो बेटर रहेगा। अब मैं बात कर लेता हूँ साइड में बेटा किसकी, कंपनी की। कंपनी में आपका एक ही चैप्टर आ रहा है। ओवरऑल अगर बुक की बात करें तो ट्वेंटी फोर मार्क्स के फाइनल के हिसाब से वेटेज है, बट मैं बात कर रहा हूँ चैप्टर आपका शेयर कैपिटल। शेयर कैपिटल में आप कौन से क्वेश्चन कर सकते हो जो टर्म वन में आपको बचाएगा। पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप बैलेंस शीट प्रिपेयर करके जाएं, इसकी आपको फोर टू फाइव मार्क्स में मिलेगा, इवन सिक्स मार्क्स भी जा सकता है बैलेंस शीट का एक क्वेश्चन। दूसरा टॉपिक आप यहाँ से पढ़ के जाएंगे hundred and one percent purchase consideration. इन टॉपिक्स के क्वेश्चन जरूर करके जाएं। परचेज कंसिडरेशन हमें एक तो पता है प्रो राटा तो आएगा, प्रो राटा तो आएगा। अगर मान लो किसी बच्चे को प्रो राटा समझ नहीं आ रहा तो वर्सेस में थ्री केसेस मिलते हैं हर साल। थ्री केसेस में मतलब प्रो राटा के बदले में थ्री केसेस मिलते हैं किस चीज़ के, कौन से टॉपिक्स की, फॉरफीचर प्लस में री इशू का क्वेश्चन आता है, तीन क्वेश्चन आते हैं इसके अंदर और ये आपका सिक्स मार्क का क्वेश्चन बनता है। तो इनको ज़रूर कर लें। ये करते हो आप हंड्रेड परसेंट दोस्त, हंड्रेड परसेंट कोई दिक्कत नहीं। वो टॉपिक्स हैं जो कि हर साल cbse के एग्जाम में टर्म वन हो फाइनल हो हर जगह पूछता है, कोई दिक्कत। बाकी वीडियो आराम से बैठ करके देखो, कोई जल्दबाजी नहीं है। टॉपिक्स को लिख लेंगे आप प्रॉपर, ठीक है। ये पूरा मैंने समअप कर दिया, आप चेक करोगे एक छोटे में, बाकी स्क्रीनशॉट ले लेना आप लोग, ठीक है। ये आपका, आपका ख़त्म हो गया क्या, ये आपका पार्टनरशिप प्लस में कंपनी ख़त्म हो गया। बाकी ऐसा ही कुछ और चाहते हो तो क्या करना है, कमेंट करें, वीडियोस को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए keep learning and keep watching CYCONCEPT। जय हिंद, जय भारत।